Hello students, so in today's lecture I'll be talking about the Bredt's rule. ठीक है, इसके ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन रिसेंट ईयर में ये ट्रेंडिंग में है, तो समझना बहुत ज़रूरी है और उससे ज़रूरी है अच्छे से समझना। ओके, तो स्टार्ट करते हैं एक बार। Bredt's Rule क्या होता है इसको समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, फोकस, फोकस करिएगा, फोकस है ना। मान लीजिए हमारे पास में ये एक मॉलिक्यूल है, ठीक है, एक मॉलिक्यूल है, राइट, और यहां पर इन दोनों कार्बन के बीच में एक ब्रिज है, मतलब यहां पर भी एक कार्बन है, ओके, यहां एक कार्बन है, यहां कार्बन है, यहां कार्बन है। ये जो ब्रिज है, जो ब्रिज आपको दिख रहा है, इस ब्रिज का एक स्टार्टिंग पॉइंट है, ये पॉइंट, और इसका अगर आप यहां से आएंगे तो स्टार्टिंग पॉइंट ये हो जाएगा, इस तरफ से जाएंगे तो एंडिंग पॉइंट हो जाएगा। भाई कोई सा भी जो ब्रिज होता है, ब्रिज एक पॉइंट से स्टार्ट होता है, ऊपर जाता है, नीचे आता है, ऐसा ब्रिज होता है ना। तो जो Bredt's Rule है ये ब्रिज के ऊपर फोकस्ड है, और ये जो आपको कार्बन दिख रहे हैं दोनों, these carbons are bridge head carbon, इन्हें हम लोग क्या बोलते हैं, ब्रिज हेड कार्बन, है ना, क्योंकि यहां से ब्रिज की स्टार्टिंग हो रही है, स्टार्टिंग। इसको भी मैं क्या बोलूंगा, बोलो ब्रिज हेड कार्बन, है ना, ब्रिज हेड कार्बन। अब फोकस करिएगा, किस चीज पे फोकस करना है उसको समझिए। देखिए, अगर मैं यहां ऑब्जर्व करता हूं, <clears throat> मैं अगर एक लाइन यहां से यहां ड्रॉ करता हूं और अगर मैं इस एंगल को देखता हूं, इस एंगल को, मतलब ये यहां से किस एंगल पर है, तो ये एंगल आपके पास में नियरली आएगा 60 डिग्री। कॉमन सेंस की बात है, जो ब्रिज होता है वो ब्रिज मतलब सरफेस से ऐसे तो होता नहीं है कि पूरा उ-, उठ गया ऐसे, उसके बाद एकदम से नीचे गिर रहा है, नहीं, एक कम एंगल पर ही होता है ना ब्रिज, तो यूं है ना। तो वो एंगल यहां पर अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो अप्रॉक्सीमेटली अप्रॉक्स अप्रॉक्स वो जो एंगल है जो आपको यहां पर दिख रहा है वो एंगल कितना है, रिपीट विद मी, 60 डिग्री, ठीक है। और अगर आप इस कार्बन को देखते हैं ओवर here, ठीक है, है ना। तो इस कार्बन ने बॉन्ड कितने बनाए? वन टू थ्री फोर। मतलब इस कार्बन का जो स्टेट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन है, स्टेट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन वो आपके पास में कितना है? sp3, ठीक है। और sp3 पर जो एक्सपेक्टेड एंगल होता है, एक्सपेक्टेड थीटा, वो कितना होता है? दैट इज 109 डिग्री। sp3 पर जो एक्सपेक्टेड थीटा होता है वो कितना होता है? 109 डिग्री। यहां पर ये एंगल कितना है? ये 60 है। अब समझिएगा जीवन में क्या उसूल चलता है, चक्कर क्या हो रहा है, यहां पर मैं क्या समझाना चाह रहा हूं। मैं आपको समझाना चाह रहा हूं कि एंगल स्ट्रेन क्या है, क्योंकि Bredt's Rule उसी की बात करता है। Bredt's rule talk about the angle strain, है ना। जैसे फॉर एग्जांपल ये मेरे पास में एक छोटा सा पेड़ है, वन सेकेंड, है ना, ये छोटा सा एक पेड़ है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, मैं इस पेड़ को झुकाता हूं, है ना, और इसके ऊपर यहां ऐसे लेट्स सी एक पत्थर रख देता हूं यहां पर। बात समझ रहे हैं आप लोग? तो पहले ये बिल्कुल सीधा था, एंगल आपके पास में कितना था? 90 डिग्री, लेकिन अब ये झुक गया है। तो अगर ये झुक गया है तो यहां पर क्या होगा? थीटा कम हुआ, थीटा कम होगा तो देयर विल बी स्ट्रेन, उससे क्या जनरेट होगा? उससे स्ट्रेन जनरेट होगा। उस स्ट्रेन को आप क्या बोलोगे? एंगल स्ट्रेन। स्ट्रेन, है ना, स्ट्रेन मतलब something which is visible physically, stress मतलब something which is not visible physically but exist mentally, that is known as stress. ये स्ट्रेन है। जैसे मान लीजिए आप किसी एक, अ, छोटी बस में चढ़े ना, उसकी हाइट जो है वो कम है, ठीक है, आपकी हाइट ज़्यादा है, आप मान लीजिए 6 फीट आपकी हाइट है, और जो बस की जो फ्लोर है, जो मैक्सिमम जो उसकी, अ, हाइट है वो है 5 फीट। तो क्या करना पड़ेगा आपको? आपको गर्दन को झुका के रखना पड़ेगा। जब तक आप उसमें ट्रैवल करेंगे तब तक आपको गर्दन को झुका के रखना पड़ेगा। तो आपका एक्सपेक्टेड एंगल तो ये था और आपको रखना पड़ रहा है ऐसे, तो क्या होगा? स्ट्रेन होगा। स्ट्रेन होगा तो आपकी स्टेबिलिटी बढ़ गई कि कम हो गई? आपको सुकून मिल रहा है वहां पर? नहीं। जैसे ही बस रुकेगी आप हाथों हाथ वहां से बाहर उतरेंगे, अरे यार मेरी गर्दन में दर्द हो रहा है। Isn't it so? Because you are feeling strain. Why strain? Because expected जो है उससे कम पर आप हैं। एक्सपेक्टेड आपकी पोजीशन ये थी, आप ऐसे चले गए, स्ट्रेन आएगा। जो आपके साथ में होता है वही मॉलिक्यूल के साथ में होता है, जो आपके साथ में होता है वही एटम्स के साथ में होता है, because at the end we all are made up of atoms and molecules. Okay, तो स्ट्रेन होगा।
जैसे फॉर एग्जांपल एक और चीज समझते हैं, है ना, आपको बहुत क्लियर हो जाएगा अब ये सब। लेट्स सी, ये मेरे पास में फोकस एक ट्रायंगल है, है ना, ये ट्रायंगल मैथमेटिक्स के हिसाब से है। यहाँ पर ये साइक्लोप्रोपेन है, क्या बोलते हैं इसे, साइक्लोप्रोपेन, है ना। अब साइक्लोप्रोपेन में ये हाइड्रोजन, ठीक है, हाइड्रोजन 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 हाइड्रोजन, ये थीटा कितना है, 60 डिग्री, है ना, ट्रायंगल ये तो पता है ना। तो यहां पर अगर मैं चेक करता हूं, यहां अगर मैं चेक करूंगा <clears throat> हाइब्रिडाइजेशन, वो क्या है, sp3, और एक्सपेक्टेड एंगल कितना होगा, 109 डिग्री। कितना होगा, 109 डिग्री। यहां पर मेरे पास में एग्जैक्टली जो एंगल है वो कितना है, existing bond angle, existing angle that is of 60 degree. Difference कितने का आया, 49 डिग्री का। कितना डिफरेंस है, है ना, 109 माइनस 60, 49। तो ये 49 जो है ना, ये 49 ही एंगल स्ट्रेन है। This is angle strain, this is angle strain, ठीक है, ये एंगल स्ट्रेन है। अब मैं वापस वहीं आता हूं जहां पर मैं था। तो मैं किसकी बात कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं Bredt's Rule की, ठीक है, ओके। <clears throat> ब्रिज हेड कार्बन का स्टेट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन क्या है, sp3, ओके. तो एक्सपेक्टेड एंगल कितना है, 109, यहां पर आपको कितना दिख रहा है, 60, ठीक है। कितने का स्ट्रेन है, क्या बोलूं मैं, एंगल स्ट्रेन कितने का आएगा, एंगल स्ट्रेन वो कितने का आएगा, 49 डिग्री का यहां पर भी, ठीक है। तो Bredt's Rule क्या है वो मैं समझाता हूं। तो Bredt's Rule कहता है कि किसी भी ब्रिज हेड कार्बन के ऊपर, जो ब्रिज हेड कार्बन है, ब्रिज हेड कार्बन के ऊपर कभी भी डबल बॉन्ड नहीं आ सकता, पॉजिटिव चार्ज नहीं आ सकता या फ्री रेडिकल नहीं आ सकता। इनडायरेक्टली ब्रिज हेड रूल ये कहता है, मतलब Bredt's Rule ये कहता है कि जो ब्रिज हेड कार्बन है उसका स्टेट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन, फोकस करना, ब्रिज हेड कार्बन का स्टेट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन कभी भी sp2 नहीं हो सकता। मतलब क्यों नहीं हो सकता, देखो क्यों नहीं हो सकता, है ना। Bredt's Rule को मैं मेंशन करता हूं। तो Bredt's Rule मेरे पास में क्या है, Bredt's Rule का स्टेटमेंट लिख देते हैं यहां पर अपन।
State of hybridization of bridge head carbon can not be sp2। ठीक है, देखो पहले से बॉन्ड एंगल कितना है 60, एक्सपेक्टेड कितना है 109, स्ट्रेन कितने का है 49 का। sp2 हो गया तो sp2 पे स्ट्रक्चर होती है ट्राइगोनल प्लेनर और बॉन्ड एंगल कितना होता है 120। तो आप खुद सोचो ना, स्ट्रेन और बढ़ जाएगा अगर 120, sp2 पे पता है ना ट्राइगोनल प्लेनर स्ट्रक्चर होती है और बॉन्ड एंगल होता है 120, तो एंगल स्ट्रेन अब कितने का हो जाएगा, 60 का हो जाएगा, बहुत ज्यादा हो जाएगा, दिक्कत वाली बात है। तो Bredt's Rule क्या कहता है, state of hybridization of bridge head carbon can not be sp2। अब sp2 कब कब होता है कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन, जब डबल बॉन्ड हो, जब पॉजिटिव चार्ज हो, या वहां पर फ्री रेडिकल हो। इन तीनों केसेस में जो स्टेट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन है कार्बन का वो sp2 होता है। मतलब ये जो आपको यहां पर ब्रिज हेड कार्बन दिख रहे हैं, इनका स्टेट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन कभी भी sp2 नहीं हो सकता, मतलब यहां पॉजिटिव चार्ज नहीं आएगा। फोकस करना, पॉजिटिव चार्ज नहीं आएगा, आएगा तो बहुत ज्यादा स्टेबिलिटी को कम कर देगा, वो चीज स्टेबल ही नहीं होगी, it will not be stable at all, not stable at all. Okay, तो हम लोग क्या कह रहे हैं, हम लोग ये कह रहे हैं कि जो ब्रिज हेड कार्बन है, वन सेकेंड, जो ब्रिज हेड कार्बन आपके पास में है, the state of hybridization of bridge head carbon can not be sp2, क्योंकि इससे क्या रेज हो जाएगा, एंगल स्ट्रेन, माथा फड़ी बढ़ जाएगी, एंगल स्ट्रेन जो है वो इससे बढ़ जाएगा। ठीक है, एंगल स्ट्रेन बढ़ जाएगा, बढ़ जाएगा तो स्टेबिलिटी कम हो जाएगी, मतलब यहां पर क्या नहीं आ सकता, पॉजिटिव डबल बॉन्ड नहीं आ सकता, पॉजिटिव चार्ज नहीं आ सकता, फिर रेडिकल नहीं आ सकता। बात समझ में आती है सभी को? ओके ठीक है, वन सेकेंड। तो हमने ये बातें डिस्कस की है, ये इतनी सी बात मैंने अभी तक आपको समझाई है, ठीक है, सबको समझ में आता है इतना? अपन वन बाय वन क्वेश्चन करते हैं तो चीजें आपको ज्यादा क्लियर हो जाएगी। Okay, alright, look at this question. थोड़ा सा ब्लर्ड है बट फोकस करिएगा, सोल्व होना चाहिए, सभी से सोल्व होना चाहिए, पोज करके सॉल्व करेंगे बेटर होगा। क्वेश्चन क्या है, which of the following is the most stable carbocation. यहां पर सबसे ज्यादा स्टेबल कार्बोकेटाइन कौन सा है, है ना? ओके, ब्रिज हेड कार्बन में पॉजिटिव चार्ज है, स्टेबल बिल्कुल नहीं होता। यहाँ भी ब्रिज हेड पर है, बिल्कुल स्टेबल नहीं होता। यहाँ पर भी ब्रिज हेड पर है, बिल्कुल स्टेबल नहीं होता। नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन से कोई मतलब नहीं है। अगर positive charge bridge head carbon पर है तो आपको किसी भी केस में अल्फा हाइड्रोजन से कोई मतलब नहीं रखना है, क्योंकि वहाँ पर एंगल स्ट्रेन की वजह से वो स्टेबल नहीं होगा, बिल्कुल स्टेबल नहीं होगा। तो आंसर क्या हो जाएगा? Fourth. Okay, pretty easy question I think. आगे चलते हैं। <clears throat> यहां देखिए, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, फोकस करिएगा। अल्कोहलिक केओएच है। अल्कोहलिक केओएच क्या करता है? ये करवाता है डीहाइड्रो हेलोजिनेशन। क्या करवाता है? डीहाइड्रो हेलोजिनेशन, ठीक है। और बेटर टर्म यूज करें तो बोलते हैं इसको बीटा डीहाइड्रो हेलोजिनेशन। ज्यादा परफेक्ट टर्म क्या हो जाएगी? Beta dehydro halogenation. Beta carbon से हाइड्रोजन रिमूव करवाता है। अब देखो ये अपने पास में और हेलोजन रिमूव करवाता है ना, ये आपके पास में अल्फा कार्बन है, Cl है, यहाँ हाइड्रोजन होंगे, हाइड्रोजन हाइड्रोजन, यहाँ पर भी एक हाइड्रोजन है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं आपको समझाता हूँ, है ना, फोकस करिएगा भाई। लेट्स सी, ये C S three C S two C L है। अगर मैं इसकी रिएक्शन अल्कोहलिक केओएच से करवाता हूँ तो यहाँ से अल्फा बीटा, यहाँ से हाइड्रोजन जाएगा, यहाँ डबल बॉन्ड आएगा। ये मैकेनिज्म हम लोग समझेंगे आगे, डबल बॉन्ड आ जाएगा। <clears throat> H प्लस एब्स्ट्रैक्ट होगा, उससे नेगेटिव चार्ज जनरेट होगा, वो यहाँ से यहाँ फ्लो करेगा, ये बाहर चला जाएगा। मैकेनिज्म मैं आपको आगे समझाऊंगा, बट फिलहाल मैं कह रहा हूँ कि डबल बॉन्ड जनरेट होता है, ठीक है, है ना। ये तो आपने देखा ही होगा ना methods of preparation of alkenes में, अगर पहले कभी पढ़ा है तो। यहाँ देखो, यहाँ बात करता हूँ, यहाँ फोकस करिए, ये आपको दिख रहा है Cl। अब मुझे बताओ ये यहाँ से जाएगा H कि यहाँ से जाएगा? इनको नाम देते हैं अपन लोग राम श्याम, हालांकि एक ही जाएगा, और ये अपने पास में है कैलाश, ठीक है। तो डीहाइड्रोहेलोजनेशन में राम श्याम जाएंगे या कैलाश? कॉमन सेंस की बात है, अगर कैलाश गया, ये H प्लस की फॉर्म में गया, क्योंकि अल्कोहलिक केओएच तो बेस है, source of O R minus, आगे समझेंगे इसको, है ना। अगर ये गया, यहां नेगेटिव चार्ज आएगा, यहां फ्लो करेगा, Cl बाहर, डबल बॉन्ड आ जाएगा यहां पर, डबल बॉन्ड, मतलब दो प्रोडक्ट पॉसिबल है, या तो यहां आएगा या फिर यहां आएगा। दोनों बना के देखते हैं। वन सेकेंड, एक तो ये बना सकता हूं मैं या फिर ये बना सकता हूं, ठीक है। बताइए मुझे, इसको मैं ए बोल रहा हूं और इसको बोल रहा हूं बी, कौन सा प्रोडक्ट बनेगा? That is my question, which product, A और बी? तो आप लोग क्या बोलेंगे? हाँ, ये तो बन ही नहीं सकता। ब्रिज हेड कार्बन जो है वहां पर पॉजिटिव चार्ज, डबल बॉन्ड या फिर रेडिकल नहीं आ सकता। क्या बनेगा? तो कौन से जाएंगे? राम या श्याम में से एक जाएगा, कैलाश किसी भी केस में नहीं जाएगा। समझ में आता है अच्छे से? आगे चलते हैं। लेट्स सी, थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन है, बाद में करते हैं। <clears throat> यहां देखो भाई, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। आपसे पूछा है order of stability of carbocations. जितने भी कार्बोकेटाइंस आपको दिख रहे हैं इनका आपको क्या बताना है? स्टेबिलिटी ऑर्डर बताना है। क्या बताना है? Stability order. ओके, तो यहां पॉजिटिव चार्ज है, सबसे कम स्टेबल कौन सा होगा? दिस वन। क्या है ये? It is bridge head carbon. तो ब्रिज हेड कार्बन है तो पॉजिटिव चार्ज स्टेबल नहीं होगा, इसको तो अपन भूल जाते हैं। अल्फा हाइड्रोजन तो देखने ही नहीं है, ये दोनों नॉन ब्रिज हेड है, तो यहां पर अल्फा हाइड्रोजन देखेंगे, अल्फा हाइड्रोजन देखते हैं। इंपॉर्टेंट बात क्या है, ब्रिज हेड कार्बन का हाइड्रोजन भी हाइपर कॉन्जुगेशन में पार्टिसिपेट नहीं करता है। यहां पर कितना हाइड्रोजन है? वन सेकेंड, कितना हाइड्रोजन है? वन। यहां पर कितना है? दो। तो इसके रेस्पेक्ट में अल्फा हाइड्रोजन का नंबर कितना है? तीन है। लेकिन ये तो किसी काम का नहीं है, क्योंकि अगर ये हाइपर कॉन्जुगेशन में जाएगा, H प्लस की फॉर्म में हटेगा, यहां नेगेटिव चार्ज बॉन्ड बनेगा जो पॉसिबल नहीं है। मतलब इन रियल काम के कितने हैं? दो ही काम के हैं, ठीक है। यहां पर चेक करते हैं अल्फा हाइड्रोजन सी एस थ्री है, तो दो यहां पर, तीन यहां पर, ये किसी काम का नहीं है। वैसे तो सिक्स है बट काम के कितने हैं, ठीक है। तो सबसे ज्यादा स्टेबल हो जाएगा, ये हमारे पास में ऑर्डर होगा। समझ में आ रहा है ना सभी को? पक्का?
समझ में आया क्या? मगज में आया क्या? और इससे पहले कभी आया क्या? <laughs> खैर आगे चलते हैं, आगे चलते हैं भाई। ये क्वेश्चन एग्जाम में रिसेंटली पूछा हुआ है, है ना, फोकस करते हैं यहाँ पर। क्या है ये? कार्बोनिल कंपाउंड है, ठीक है, और मैं आपसे पूछ रहा हूं वेयर टॉटोमेरिज्म इज पॉसिबल, कहां पर टॉटोमेरिज्म पॉसिबल है। टॉटोमेरिज्म क्या होती है? It is basically keto enol tautomerism, है ना, कीटो इनॉल में कन्वर्ट होता है, इनॉल कीटो में कन्वर्ट होता है। कैसे होती है उसको देखते हैं एक बार। फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, डिफरेंट Lecture में समझेंगे तो बेटर होगा, थोड़ा सा आइडिया दे रहा हूं, समझा नहीं रहा हूं। यहां जो अल्फा हाइड्रोजन है एसिडिक होता है नेचर में, क्यों होता है? क्योंकि यहाँ अगर ये H प्लस की फॉर्म में हटेगा, देखो एक बार, इसको मैं अगर H प्लस की फॉर्म में हटा देता हूं, यहां जो हाइड्रोजन है उसको मैंने हटा दिया, तो यहाँ नेगेटिव चार्ज क्या होगा? स्टेबल वाया रेजोनेंस, ठीक है ना, कॉन्जुगेशन है नेगेटिव सिंगल डबल। तो अगर ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ऐसी बनेगी, double bond C O minus C S three, तो H प्लस जो है जो हटा था वो यहाँ कनेक्ट हो सकता है, कनेक्ट हो सकता है तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? C S two double bond C O H C H three. मतलब एट द एंड आपके पास में जो कीटोन है वो इसमें कन्वर्ट हुआ। तो ये कौन सा फॉर्म था? ये कौन सा फॉर्म है? पहले कीटो फॉर्म, और ये आपके पास में क्या बन गया? इन ऑल, मतलब क्या बोलेंगे इसको? इनॉल फॉर्म, ठीक है। तो कीटो इनॉल में क्या होता है? जो रेस्पेक्टिव H प्लस होता है वो हट जाता है, नेगेटिव चार्ज आता है, रेजोनेंस में जाता है, O माइनस बनता है, H अटैच होता है, इनॉल बनता है, ठीक है। कुल मिला के यहां पर डबल बॉन्ड आएगा। क्वेश्चन क्या है? कीटो इनॉल टॉटोमेरिज्म या टॉटोमेरिज्म कहां पर पॉसिबल है? फोकस करते हैं, फोकस करना है, दैट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। <clears throat> क्या यहां कोई हाइड्रोजन है? नहीं है। ये हाइड्रोजन एक है, क्या जा सकता है? H प्लस में हटाओ negative charge, double bond, no, not possible. Bridge head carbon पर पॉजिटिव फ्री रेडिकल और डबल बॉन्ड नहीं आ सकता, that's it, you have to understand this. यहां देखो डबल बॉन्ड, वन सेकेंड, ओ Okay, over here we have double bond. इसके रेस्पेक्ट में ये आपके पास में क्या है, अल्फा हाइड्रोजन। क्या पार्टिसिपेट करेंगे? पॉसिबल नहीं है। तो पहले में पॉसिबल नहीं है, दूसरे में भी पॉसिबल नहीं है, तीसरा देखते हैं। यहां देखो, ये हाइड्रोजन किसी काम का है? नो। ये काम क्या है? यस। तो यहां पर टोटोमेरिज्म पॉसिबल है। ब्रिज हेड कार्बन का अल्फा हाइड्रोजन टोटोमेरिज्म में भी काम नहीं आता। आगे चलते हैं। Okay, let's see this question. <clears throat> ये आपके पास में अगर आप इसको देखेंगे तो यहाँ पर ये ब्रिज कुछ ऐसे बना हुआ है, एक्स्ट्रा कार्बन है, यहाँ पर सिर्फ एक ही कार्बन है ऊपर, ठीक है। रिएक्टेड विद AgNO3, ठीक है। किस केस में AgCl का व्हाइट प्रेसिपिटेट बनेगा? This is my question. AgCl का व्हाइट प्रेसिपिटेट कहाँ बनेगा? उसके लिए क्या करना पड़ेगा? Cl minus को बाहर आना पड़ेगा। तो Cl minus, AgCl का व्हाइट प्रेसिपिटेट कब बनेगा? जब Cl minus बाहर आ जाए। Isn't it so? समझ रहे हैं ना आप लोग मैं क्या कहना चाह रहा हूं? <clears throat> तो जब Cl minus बाहर आएगा तो पॉजिटिव चार्ज आएगा, ठीक है। यहां पर अगर Cl minus बाहर आएगा तो पॉजिटिव चार्ज आएगा, ठीक है। अपन एक काम करते हैं, इस क्वेश्चन को थोड़ा बेटर करते हैं, वरना आपके लिए बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग हो जाएगा ये। इंस्टेड ऑफ दिस अपन थोड़ा मॉडिफाई कर देते हैं। One second, just for a one second, ठीक है। This is the question now. यहां पर हटा देते हैं, ओके। तो कहां पर AgCl का व्हाइट प्रेसिपिटेट बनेगा? तो कॉमन सेंस की बात है, अगर यहां से Cl minus बाहर आएगा तो यहां पर क्या आएगा? पॉजिटिव चार्ज। यहां Cl minus बाहर आएगा तो यहां पॉजिटिव चार्ज, तभी मेरे पास में क्या बनेगा? व्हाइट PPT ऑफ AgCl। बात समझ में आती है सभी को? तो व्हाइट पीपीटी किस केस में पॉसिबल है? In this case is it possible? क्या इस केस में पॉसिबल है? यस, क्योंकि यहां पर ये ब्रिज हेड कार्बन से नहीं आ रहा है, इसमें ब्रिज हेड कार्बन से आ रहा है, तो यहां पर व्हाइट पीपीटी पॉसिबल नहीं है क्योंकि ब्रिज हेड कार्बन के ऊपर positive double bond free radical नहीं आ सकता। इसे हम क्या कहते हैं? This is known as बोलो Bredt's rule, understand this. Okay, let us try. Okay, just leave this question. तो मैंने पहले छोड़ा था उसे देखते हैं एक बार। ये देखो, देखो यहां फोकस करना है सभी को, सभी को यहां फोकस करना है। <clears throat> Okay, here we have C double bond O C O H. देखिए ये अल्फा कार्बन है, ये बीटा कार्बन है, इसे आप कहेंगे बीटा कीटो एसिड। इसे हम लोग क्या कहते हैं, this is known as beta keto acid. Okay, beta keto acid को सिंपली हीट करने पर भी इसका क्या हो जाता है, डिकार्बोक्सिलेशन। बिकॉज समझाता हूं एक बार, थोड़ा सा देखो, इसको अगर आप सिंपली हीट करते हैं, this is the beta keto acid, this is the, uh, alpha carbon beta carbon, है ना। तो क्या बोला इसको, बीटा कीटो एसिड। क्या बोला, बीटा कीटो एसिड, है ना। इसको सिंपली हीट करते हैं, डिकार्बोक्सिलेशन में जो इंटरमीडिएट बनता है वो कार्बेनाइन होता है। अब क्यों होता है, इसके लिए मुझे डिकार्बोक्सिलेशन का मैकेनिज्म बताना पड़ेगा। यहाँ Bredt's Rule पढ़ रहे हैं ना, अभी ध्यान रखो, ये हटता है या नेगेटिव चार्ज आता है, जो स्टेबल होता है वाया रेजोनेंस, स्टेबल वाया रेजोनेंस। तो अगर आपसे पूछेंगे कि why beta keto acids decarboxylate very easily, तो रीजन क्या बताएंगे आप लोग, because carbanion is stable via resonance, stable via resonance, ठीक है। तो यहां देखो एक बार, अब अगर ये यहां से ये सी ओ एच हटता है तो नेगेटिव चार्ज आएगा, क्या वो रेजोनेंस में जा सकता है? नो। रेजोनेंस में जाते हैं डबल बॉन्ड आएगा, ब्रिज हेड कार्बन पर डबल बॉन्ड पॉसिबल नहीं है, नहीं है, नहीं है। तो इस केस में इसका डिकार्बोक्सिलेशन नहीं होगा, और होगा भी तो बहुत मुश्किल से होगा, बट 99% चांसेस क्या है कि होगा ही नहीं। समझ गए? तो ये हमने पढ़ा Bredt's Rule क्या होता है, the state of hybridization of bridge head carbon can not be sp2, क्योंकि उससे एंगल स्ट्रेन बढ़ जाएगा। मतलब sp2 का मतलब वहां डबल बॉन्ड नहीं आ सकता, पॉजिटिव चार्ज नहीं आ सकता और फ्री रेडिकल नहीं आ सकता। आज के लिए इतना ही है। Thank you so much.